नमस्कार साथियों मैं फिर आजिर हूँ एक नई कानी के साथ जो आपको एक नया द्रश्टिकॉन देगी और आपको नया मार्क दर्शन प्रदान करेगी प्राचीन समय में बिद्यार्थी गुरुकुल में रहकर ही पढ़ा करते थे बच्चे को शिक्षा ग्रेंड करने के लिए गुरुकुल में भेजा जाता था बच्चे गुरुकुल में गुरु के सानिध्य में आश्रम की देखवाल किया करते थे और अध्यन भी किया करते थे बरद राज को भी सभी की तरह गुरुकुल भेज दिया गया बहां आस्रम में अपने साथियों के साथ गुलने मिलने लगा लेकिन बैप पढ़ने में बहुत ही कमजोर था गुरु की कोई भी बात उसके बहुत कम समझ में आती थी इस कारण सभी के बीच बे उपहास का कारण बनता था उसके सारे साथी अगली कक्छा में चले गए लेकिन वो आगे नहीं बढ़ पाया गुरु जी ने भी आखिर हार मान कर उसे बोला बेटा बरद राज मैंने सारे प्रियास करके देख लिए अब यही उचित होगा कि तुम यहां अपना समय बरवाद मत करो अपने घर चले जाओ और घरवालों की काम में मदद करो बरद राज ने भी सोचा कि सायद बिद्या मेरी किसमत में नहीं है और भारी मन से गुरु कुल से घर के लिए निकल गया दोपेर का समय था राज्ते में भी उसे प्यास लगने लगी इधर उदर देखने पर उसने पाया की थोड़ी दूर पर ही कुछ मैलाएं कुए से पानी भर रही थी बै कुए के पास गया बहाँ फत्तरों पर रसी के आने जाने से निसान बने हुए थे तो उसने मैलाओं से पूछा यह निसान आपने कैसे बनाए तो एक मैला ने जवाब दिया बेटे यह निसान हमने नहीं बनाए यह तो पानी खीशते समय इस कौमल रसी के बार बार आने जाने से ठोस फत्तर पर भी ऐसे निसान बन गए बर्दराज सोच में पड़ गया उसने बिचार किया जब एक कौमल से रसी के बार बार आने जाने से एक ठोस फत्तर पर गेरे निसान बन सकते हैं तो निरंतर अभ्यास से मैं बिद्या ग्रेंड क्यों नहीं कर सकता अब इसके बाद क्या है बर्दराज धेर सारे उत्सहा के साथ बापस गुरुकुल आया और अथकड़ी मेनत की गुरुजी ने भी खुस होकर बरपूर सयोग किया कुछी ही सालोबाद यही मंद बुद्धी बालक बर्दराज आगे चलकर संस्कृत ब्याकरण का महान बिद्धवान वना जिसने लगू सिद्धान्त कौमुदी मद्य सिद्धान्त कौमुदी सार सिद्धान्त कौमुदी और गिर्वान पदमंजरी की रचना की इस कहानी से हमें यह सिक्ष्य मिलती है दोस्तो अभ्यास की सक्ति का तो कहना ही क्या है यह आपके हड सपने को पूरा करेगी अभ्यास बहुत जरूरी है चाए वो खेल में हो या पड़ाई में हो या किसी और चीज में बिना अभ्यास के आप सपल नहीं हो सकते हो अगर आप बिना अभ्यास के केवल किसमत के वरो से बैठे रहोगे तो आखिर में आपको पस्तावे के सिवा और कुछ हाथ नहीं लगेगा इसलिए अभ्यास के साथ धेरिये के साथ परीश्रम और लगन रखकर आप अपनी मंजिल को पाने के लिए जुट जाए आपको सपलता अवश्य मिलेगी